नमस्कार, स्वागत है आपका देवभूमि समाचार में। मैं हूं आपके साथ Yogesh Pandey. मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को सत्ता पर अपना एक साल पूरा करने पर बीजेपी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद नरेश बंसल ने उन्हें बधाई दी है। बीजेपी सांसद ने कहा है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जनता के लिए कई बेहतर काम किए हैं, जिसका फायदा इस बार सरकार को हुआ और बीजेपी प्रचंड बहुमत के साथ वापस सत्ता में आई। राज्यसभा सांसद ने कहा कि मुख्यमंत्री बनने के बाद पुष्कर सिंह धामी ने जो चुनाव में वायदे किए थे और चुनावी घोषणा पत्र जारी किया था, उसी के आधार पर सरकार काम कर रही है और आने वाले दिनों में भी जनता की उम्मीदों पर खरा उतरने का काम करेंगे।
अपने यशस्वी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी का एक वर्ष का कार्यकाल पूरा होने पर मैं उनको हार्दिक बधाई देता हूँ। जिस प्रकार से उन्होंने दिन रात एक करके उत्तराखंड के विकास के लिए काम किया है, विशेष रूप से सत्ता में दोबारा आने के बाद जो घोषणा पत्र, जिसका कि मैं सदस्य था उसकी कमेटी का, जो हम लोगों ने घोषणा पत्र बनाया, उसके अनुसार वो काम कर रहे हैं। सबसे पहला काम उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए समिति गठित करने का किया, उसका परिणाम आ रहे हैं, उसकी पहली बैठक हो गई है। इसी प्रकार से अंत्योदय के जो उज्ज्वला गैस धारक हैं उनको तीन सिलेंडर फ्री देने का काम किया।
वहीं आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत उत्तराखंड में इस बार एक मेगा एग्जीबिशन का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी थीम राइजिंग उत्तराखंड पर आधारित है। इस एग्जीबिशन में राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर के लगभग 40 संस्थान अपनी उपलब्धियों की प्रदर्शनी देहरादून में लगाएंगे और जिसका शुभारंभ राज्य के मुख्यमंत्री 7 जुलाई यानी आज से होगा। एग्जीबिशन में सभी स्कूल और कॉलेजों के छात्रों को प्रदर्शनी निःशुल्क देखने के लिए मिलेगी। इस मेगा एग्जीबिशन में ISRO, DRDO, geological survey of India, IIP, THDC और अन्य संस्थानों के पिछले वर्षों में प्राप्त की गई उपलब्धियों के संबंध में प्रदर्शनी लगाई जाएगी।
केंद्र के और प्रदेश के अनेक संस्थानों के लगभग 50 संस्थानों के स्टॉल इसमें आएंगे। मुख्य रूप से डीआरडीओ, इसरो, आईआईपी, आईसीएसआर, इस प्रकार से और स्टार्टअप भी आएंगे। विशेष रूप से जो टारगेट किया गया है, जो हमारा युवा है उसको जॉब अपॉर्चुनिटी इसमें से वो ढूंढ सके, वो भी आगे बढ़ सके। स्टार्टअप लाने का मतलब ही है कि वो भी स्टार्टअप की दुनिया में कदम रखे।
वहीं देहरादून में 11 जुलाई को राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू का दौरा होगा। इस दौरान सांसदों और विधायकों से मुलाकात भी करेंगे, व्यक्तिगत मुलाकात करेंगे सांसदों और विधायकों से द्रौपदी मुर्मू। सांसद विधायकों से चुनाव में उनसे समर्थन की अपील भी करेंगे। बीजेपी के सभी सांसदों विधायकों को पार्टी की ओर से देहरादून पहुँचने के लिए कहा गया है। मुर्मू देश भर में सभी राज्यों में जाकर सांसदों और विधायकों से मुलाकात कर रही हैं। इसी कड़ी में उत्तराखंड भी 11 जुलाई को वो पहुँच रही हैं और वहां सांसदों और विधायकों से मुलाकात करेंगी। तो बीजेपी के सभी सांसदों और विधायकों को पार्टी की तरफ से निर्देशित किया गया है कि 11 जुलाई को वो देहरादून पहुंचे और मुर्मू 11 जुलाई को दरअसल उत्तराखंड दौरे पर रहेंगी और देहरादून पहुंचेंगी। इस दौरान देहरादून में वो विधायकों और सांसदों से मुलाकात करेंगी। इस दौरान सांसदों और विधायकों से व्यक्तिगत मुलाकात करेंगी द्रौपदी मुर्मू और वोट करने की अपील भी करेंगी। सांसद विधायकों से चुनाव में उनसे समर्थन की अपील करेंगी। तो मुर्मू देश भर में सभी राज्यों में जाकर सांसदों और विधायकों से मुलाकात कर रही हैं और इसी कड़ी में उत्तराखंड भी पहुंचेंगी द्रौपदी मुर्मू। देहरादून 11 जुलाई को पहुंचेंगी द्रौपदी मुर्मू और देहरादून पहुंचकर वहां पर विधायकों और सांसदों से वो व्यक्तिगत मुलाकात करेंगी। सांसद विधायकों से चुनाव में समर्थन करने की अपील भी करेंगी द्रौपदी मुर्मू। बीजेपी के सभी सांसदों विधायकों को पार्टी की ओर से देहरादून पहुंचने के लिए कहा गया है। उधर पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के लगातार जुबानी हमलों का अब बीजेपी ने भी पलटवार किया है। बीजेपी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद नरेश बंसल ने हरीश रावत पर तंज कसते हुए कहा कि हरीश रावत भूल नहीं पाए हैं कि वो सत्ता से बेदखल हो चुके हैं। बीजेपी नेता ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत आज जो छटपटाहट दिखा रहे हैं उसमें कुछ भी सरकार के अगेंस्ट नहीं है, बल्कि वे कांग्रेस में ही अपने अस्तित्व बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। भाजपा नेता ने कहा कि सरकार के खिलाफ जुबानी हमला बोलकर कांग्रेस में ही वो अपनी जगह बनाने की कोशिश में लगे हैं।
हरीश रावत जी अभी छटपटाहट में हैं, अभी वो ये भूल नहीं पाए कि सत्ता पे से उनको जनता ने बाहर कर दिया। पूरी तरह से जनता ने उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया और अब उनके पास सत्ता में आने का कोई रास्ता है भी नहीं। वो केवल अपनी पार्टी में अपने अस्तित्व को बचाने के लिए इस प्रकार के काम कर रहे हैं। नाम जरूर हमारा लेते हैं पर अपने अस्तित्व की रक्षा अपनी पार्टी में करने के लिए कर रहे हैं। हरीश रावत।
तो कांग्रेस नेता हरीश रावत पर बीजेपी ने चुटकी ली है। दरअसल हरीश रावत पर कहा गया है कि हरीश रावत खुद की पार्टी में अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। नाम जरूर वो भारतीय जनता पार्टी का ले रहे हैं, लेकिन अपने पार्टी में ही अपने अस्तित्व को बचाने में वो लगे हुए हैं। और इसके साथ ही बीजेपी के राज्यसभा सांसद नरेश बंसल ने कहा कि दरअसल हरीश रावत ये भूल गए हैं कि जनता ने उन्हें सत्ता से बाहर कर दिया है, बेदखल कर दिया है और अब उनके पास कोई रास्ता सत्ता पर आने के लिए नहीं है। उत्तराखंड राज्य में सहकारिता के जरिए जहाँ किसानों की आय मजबूत हो रही है, तो दूसरी तरफ इसके चलते गाँव की दशा और दिशा भी बदलने लगी है। वहीं अब सहकारिता विभाग में पैक्स समितियों के जरिए किसानों के साथ-साथ स्थानीय लोगों को भी दूसरे कामों में जोड़ने के लिए प्रेरित किया जा रहा है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत किया जा सके। सहकारिता विभाग के सचिव डॉक्टर बीवीआर श्री पुरुषोत्तम ने कहा है कि क्षेत्र के परिस्थितियों के अनुकूल स्थानीय जनता के लिए जो कार्य बेहतर हो सकते हैं, उन सभी कार्यों को पैक्स समितियों के जरिए पूरे करने का काम किया जा रहा है। सचिव सहकारिता ने कहा है कि उत्तरकाशी में पैक्स समितियों ने मिलकर जिस प्रकार से बेहतर काम किया है, उसको देखते हुए एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स तैयार किया जा रहा है, जिसमें किसान अपना उत्पाद की मार्केटिंग कर सकता है।
हमने पूरा 103 पैक्स सबसे पहला स्टेज में हमने आइडेंटिफाई किया है। उसको नाबार्ड के तहत हमने प्रोजेक्ट्स भी हम सबमिट करने की प्रक्रिया चल रही है। सारी हमने वहाँ की जो पैक्स की बोर्ड के लिए प्रस्ताव बना के भेजा है। सो जैसे जैसे बोर्ड अप्रूवल देता रहेगा, अभी चार पैक्स ने सहमति दिया है, सो वहाँ पर हमने वो कार्य शुरू करेंगे वहाँ।
तो किसानों के साथ स्थानीय लोगों को फायदा मिलेगा। शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बनाने की बात कही जा रही है। पैक्स समितियों के जरिए लोगों को रोजगार भी देने की बात कही जा रही है। किसानों के लिए शॉपिंग कॉम्प्लेक्स तैयार होंगे, जिसमें किसान अपने उत्पाद को लेकर के जा सकते हैं और वहां पर अपने उत्पाद को वो उचित दाम पर बेच भी सकते हैं। किसानों के साथ स्थानीय लोगों को भी रोजगार मिलेगा। पैक्स समितियों के जरिए लोगों को रोजगार देने की पहल की जा रही है। तो किसानों के लिए शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी तैयार होंगे। सहकारिता विभाग ने बड़ी पहल की है। दरअसल आपको बता दें कि सहकारिता विभाग से की तरफ से बताया गया कि किसानों के साथ स्थानीय लोगों को भी फायदा मिलेगा। रोजगार देने की कवायद लगातार जारी है। पैक्स समितियों के जरिए लोगों को रोजगार दिया जाएगा और इसके साथ ही किसानों के लिए शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी तैयार होंगे। सहकारिता विभाग की ये बड़ी पहल मानी जा रही है।
तो किसानों के साथ स्थानीय लोगों को फायदा मिलेगा। शॉपिंग कॉम्प्लेक्स भी किसानों के लिए तैयार किए जाएँगे। दरअसल जिस तरीके से किसानों के लिए शॉपिंग कॉम्प्लेक्स तैयार करने की बात कही जा रही है सहकारिता विभाग की तरफ से, ये बड़ी पहल मानी जा रही है और सहकारिता विभाग का बड़ा कदम भी माना जा रहा है। लगातार जिस तरीके से रोजगार को लेकर के भी जिक्र किया जाता रहा है और अब पैक्स समितियों के जरिए ये कहा जा रहा है कि लोगों को रोजगार भी देने का काम किया जाएगा, किसानों को काफी फायदा मिलेगा। शॉपिंग कॉम्प्लेक्स खुलने से किसान अपने उत्पाद को वहां पर ले जा सकते हैं और अपने उचित दाम पर उत्पाद को बेच भी सकते हैं। फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है और रुख करेंगे देहरादून का, जहां पर देहरादून पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। एसटीएफ की टीम ने पच्चीस हजार के इनामी बदमाश शाहरुख को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि शाहरुख साल 2018 में कनखल और कलियर में हुई डकैती का मुख्य सरगना है, जिसे कई राज्यों की पुलिस ढूंढ रही थी, लेकिन वो अक्सर पुलिस को चकमा दे जाता था। लेकिन इस बार उत्तराखंड एसटीएफ की सूझबूझ के चलते आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। उत्तराखंड एसटीएफ ने आरोपी को राजस्थान से गिरफ्तार किया है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ अभय कैतुरा हमारे संवाददाता हमारे साथ सीधे जुड़े हुए हैं। अभय, जिस तरीके से देहरादून एसटीएफ को ये बड़ी सफलता मिली है, क्या कुछ खबर पर और जानकारी है आपके पास?
जी बिल्कुल, उत्तराखंड एसटीएफ को ये बड़ी सफलता यहाँ पर हासिल हुई है। पच्चीस हज़ार का जो इनामी बदमाश था उसको राजस्थान से गिरफ्तार यहाँ पर किया गया है। हरिद्वार में दो थानों में इसके खिलाफ यहाँ पर मुकदमे दर्ज थे। उन आपराधिक जो घटनाएं वहाँ पर घटी थी, लूट और डकैती की जो घटनाएं उनके द्वारा की गई थी, उस अपराध के वो मुख्य आरोपी वहाँ पर थे और इनको राजस्थान से यहाँ पर गिरफ्तार किया गया। 2018 से लेकर अब तक ये फरार यहाँ पर चल रहे थे, लेकिन ये कह सकते हैं कि एसटीएफ के द्वारा लगातार उनके खिलाफ यहाँ पर छानबीन चल रही थी, उनकी जाँच यहाँ पर चल रही थी और उनकी तब इसके लिए कह सकते हैं कि जो टीमें लगाई गई थी उन टीमों को आखिरकार सफलता यहाँ पर मिली है। राजस्थान से गिरफ्तार कर लिया गया। अब पुलिस उनकी रिमांड के लिए यहाँ पर बात करेगी और सीधे तौर पर कोर्ट पर पेश करने के बाद उनसे यहाँ पर रिमांड ली जाएगी और पूछताछ की जाएगी कि उनके द्वारा और कौन कौन सी घटनाओं को यहाँ पर अंजाम दिया गया है, इसके अलावा उनके साथ और कौन कौन लोग इस घटना में शामिल रहे थे, उन सब चीज़ों की पूरी पड़ताल यहाँ पर की जाएगी। पुलिस चाहती है कि उत्तराखंड को क्राइम फ्री यहाँ पर रखा जा सके, उसके लिए जितने ही वांछित अपराधी हैं, खासतौर पर जितने हिस्ट्री सीटर या फिर दूसरे जो गैंगस्टर एक्ट के तहत है जो कुख्यात है और खासतौर पर फरारी यहाँ पर जिन जो लोग चल रहे हैं उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार यहाँ पर किया जा सके। उत्तराखंड एसटीएफ के द्वारा लगातार कई ऐसे यहाँ पर कह सकते हैं कि मामलों को सुलझाने का काम यहाँ पर किया जा रहा है, जो अपने आप में एक उपलब्धि भी पुलिस विभाग के लिए उपलब्धि भी कही जा सकती है और क्राइम फ्री स्टेट बनाने की दिशा में एक कदम भी इसे समझा जा सकता है, क्योंकि एसटीएफ के द्वारा लगातार ऐसा अपराधियों की यहाँ पर छानबीन यहाँ पर की जा रही है और उसी में शेरू अपराधी था जो राजस्थान से पकड़ा गया है। दो दो हज़ार अठारह में हरिद्वार के कनखल और कलियर दो जगह जहां डकैती की जो घटनाएं होती है उनका ये मुख्य आरोपी था और उसको पकड़ने में उत्तराखंड एसटीएफ ने यहाँ पर सफलता हासिल करी है। अब इनको ये कह सकते हैं कि रिमांड में लेने के बाद इनसे पूरी पूछताछ यहाँ पर की जाएगी और पूरी घटनाओं के यानी इनके साथ और कौन-कौन लोग यहाँ पर इस घटना में प्रयुक्त थे, किन किन जगहों पर इन्होंने अपराध किया।
हम्म।
इन ये कह सकते हैं कि 2018 से लेकर अब तक जिस दौरान ये राजस्थान में छिपे रहे या दूसरी जगह पर रहे, तो क्या इनके द्वारा किसी प्रकार की और कोई आपराधिक घटना को अंजाम तो नहीं दिया गया था, उन सब की एक पूरी पड़ताल यहाँ पर की जाएगी और उसके बाद इनको एक कड़ी सजा।
की छानबीन की जाएगी और पड़ताल की जाएगी। बिल्कुल अब है, लेकिन ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है। पच्चीस हजार का इनामी बताया जा रहा है जिसको गिरफ्तार किया गया है। कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है एसटीएफ की तरफ से?
बिल्कुल अभी एसटीएफ की तरफ से जो सूत्र जो बताया गया है, एसटीएफ की तरफ से जो जानकारी मिल पाई है उसमें मुख्य आरोपी जो शेरू था उसको गिरफ्तार यहाँ पर किया गया है। उनके साथ कुछ लोग और उनको होने की यहाँ पर जानकारी बताई जा रही है, लेकिन फिलहाल एसटीएफ की तरफ से उसकी पुष्टि यहाँ पर नहीं की गई है। ये कह सकते हैं कि इनके साथ दो या तीन लोगों की और यहाँ पर उनके साथ पकड़े जाने की खबरें आ रही हैं, उनकी अभी पुष्टि नहीं हो पाई, लेकिन जल्द ही एसटीएफ की तरफ से उनका भी खुलासा यहाँ पर कर दिया जाएगा, क्योंकि एसटीएफ अपनी कार्रवाई यहाँ पर कर रही है।
बिल्कुल।
एसटीएफ की तरफ से फिलहाल अभी इन सब चीज़ों की जानकारी नहीं दी गई कि मुख्य अभियुक्त के साथ और कितने आरोपी यहाँ पर पकड़े गए हैं, लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि एसटीएफ की इस कार्रवाई से उत्तराखंड पुलिस के कह सकते हैं कि छवि में और सुधार यहाँ पर हुआ, उनके जो बेहतर परिणाम की जो रेट थे उसमें एक कदम और आगे यहाँ पर बढ़ी है, क्योंकि लगातार कोशिश।
हम्म। वो भी बिल्कुल सामने आने लगे हैं। चलिए अब आप हमारे साथ बने रहिए, आपका रुख करेंगे तो जिस तरीके से ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है और रुख करेंगे देहरादून का, जहां पर आजादी के अमृत महोत्सव के तहत आयोजित कार्यक्रम में कुछ ही देर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पहुंचेंगे। Rise in Uttarakhand mega exhibition का उद्घाटन करेंगे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा प्रदर्शनी में अपनी उपलब्धियों को दर्शाया गया है। कुछ देर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। तो बड़ी खबर आपको बता दें कि आजादी के अमृत महोत्सव के तहत ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है और अब से थोड़ी ही देर में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी इस कार्यक्रम में पहुंचेंगे। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। कार्यक्रम में कुछ ही देर में मुख्यमंत्री धामी पहुंचेंगे और कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। तो rise in Uttarakhand mega exhibition का उद्घाटन मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, धामी अब से कुछ ही देर में करेंगे और विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा प्रदर्शनी में अपनी उपलब्धियों को दर्शाया गया है। तो यह बड़ी खबर आपको बता दें। और इस खबर पर अभय कैतुरा हमारे संवाददाता लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अभय, जिस तरीके से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अभी कुछ ही देर में पहुंचने वाले हैं, आजादी के अमृत महोत्सव के तहत इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है, शुभारंभ पुष्कर सिंह धामी करेंगे, क्या कुछ जानकारी है और खबर पर?
जी बिल्कुल, ये पहली बार इस कार्यक्रम का आयोजन उत्तराखंड में यहाँ पर किया जा रहा है। देहरादून में ये एग्जीबिशन महा मेगा एग्जीबिशन का आयोजन यहाँ पर हो रहा है, उत्तर जिसकी थीम यहाँ पर राइजिंग इन उत्तराखंड यहाँ पर रखी गई है। और इस थीम का उद्देश्य यही है, इस एग्जीबिशन का उद्देश्य यही है कि जो राज्य के जो युवा हैं, जो अभी कॉलेज स्कूलों में जो पढ़ रहे हैं, वो युवा देशभक्ति के लिए प्रेरित हो सके। किस प्रकार से देश की जो विभिन्न संस्थाएं हैं, जो चाहे वो रक्षा का क्षेत्र हो या दूसरे विकास के जो क्षेत्र हो, उन दिशाओं में किस प्रकार से काम कर रही है उसको लेकर वो प्रेरित हो सके, देश के लिए किस प्रकार से आगे बढ़ाया जा सके इन युवाओं को, देश प्रेरित भावनाओं पर कैसे इनको जोड़ा जा सकता है, उन सब चीज़ों को लेकर ये थीम यहाँ पर रखी गई है। और लगभग ये कह सकते हैं कि तीन दिन तक चलने वाली इस मेगा एग्जीबिशन का शुभारंभ अब से कुछ देर बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के हाथों पे हाथों के द्वारा यहाँ पर किया जाएगा, करकमलों के द्वारा यहाँ पर किया जाएगा। और इस दौरान लगभग दस हजार छात्र यहाँ पर इस मेगा एग्जीबिशन में विभिन्न विभागों की जो प्रदर्शनी यहाँ पर लगी है उसको उसका अवलोकन करते हुए भी नजर आएंगे। आज भी कह सकते हैं कि बड़ी संख्या में स्कूल कॉलेज के छात्र यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, इंतजार करें कि जैसे ही सुबह के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी यहाँ पर पहुंचेंगे, एग्जीबिशन का शुभारंभ करेंगे, तो उसके बाद उन सब चीज़ों का जो पूरी एग्जीबिशन यहाँ पर लगी है उसका अवलोकन वो करेंगे, देखेंगे, समझेंगे। और जो विशेषज्ञ उस दौरान उस स्टॉल पर होंगे विभिन्न विभागों के, उनसे जानकारी वहाँ पर लेंगे कि किस प्रकार से विभाग उस क्षेत्र में काम कर रहा है। आपको बता दें कि यहाँ पर जो एग्जीबिशन इस पर लगाई गई है, इस पर इसरो के वैज्ञानिक यहाँ पर रहेंगे, इसरो के जो ये कह सकते हैं कि विभिन्न जो उपकरण होंगे वो वहाँ पर लगाए गए हैं। इसके अलावा डीआरडीओ के उपकरण वहाँ पर लगाए गए हैं। आपके जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसको वो किस प्रकार से मैपिंग का काम करता है, यानी नक्शे किस प्रकार से बनाए जाते हैं, उन सब चीज़ों की प्रदर्शनी वहाँ पर लगाई गई है। इसके अलावा कई और विभाग, महत्वपूर्ण विभाग वहाँ पर होंगे जो युवाओं को प्रेरित करते नजर आएंगे कि वो भी विभागों में काम कर सकते हैं, उसके लिए उन्हें किस प्रकार से देशभक्ति भावना जुड़ना होगा, किस तरह की तैयारियां वहाँ पर कर सकते हैं। इस मेगा एग्जीबिशन का उद्देश्य भी यही है कि जो आज़ाद देश भर में जो आज़ादी का पिचहत्तर वर्ष पूर्ण होने पर जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इसके अलावा जो अग्निपथ योजना केंद्र सरकार की तरफ से लाई गई है, उस अग्निपथ योजनाओं का जो विरोध इस समय युवा कर रहे हैं, वो युवा उस विरोध को छोड़कर देशभक्ति के जो भावना है उस भावना से प्रेरित हो सके, कम से कम उन चीज़ों को जान सकें कि जो देश में जो संस्थाएं काम कर रही है वो किस प्रकार से गौरवशाली उनका इतिहास यहाँ पर रहा है, क्या क्या उपकरण वो बनाते हैं, ताकि वो भी जो युवा आज विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं या राह से भटके हुए, वो वापस उस राह पर, देशभक्ति की राह पर लौट सके, विभिन्न विभागों में काम कर सके और उसके लिए तैयारी कर सके कि उन्हें किस प्रकार से आगे मोटिवेट होना। तो उनको मोटिवेशन देने के लिए, मोटिवेट करने के लिए मेगा एग्जीबिशन का आयोजन यहाँ पर किया जा रहा है। जी
बिल्कुल, अभय, देहरादून में किस जगह पर इस एग्जीबिशन को लगाया गया है और इसके साथ ही मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के साथ और कौन-कौन से लोग इस कार्यक्रम में शिरकत करने वाले हैं?
जी बिल्कुल, ये कह सकते हैं कि राजधानी देहरादून के एक निजी होटल है जिसमें होटल में ये मेगा एग्जीबिशन का कार्यक्रम यहाँ पर रखा गया है। पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं, राज्यसभा सांसद हैं नरेश बंसल, वो इस कार्यक्रम के मुख्य आयोजक हैं। उनकी तरफ से आयोजन यहाँ पर किया गया। उन्होंने साफ तौर पर अपील पूरे कह सकते हैं कि राजधानी देहरादून या उसके आसपास जो क्षेत्र में उस पर वहाँ के जो कॉलेज और स्कूलों के जो छात्र हैं उनसे भी अपील करी है कि वो आएँ और इस एग्जीबिशन में अपनी भागीदारी यहाँ पर करें, एग्जीबिशन को देखें, एग्जीबिशन को देखें, ताकि वो लोग इस होने से प्रेरित हो सकें कि किस प्रकार से देश के लिए विभिन्न संस्थाएं काम यहाँ पर कर रही है, कि सरकार की कौन कौन सी उपलब्धियाँ रही हैं, उन सब चीज़ों से वाकिफ हो सके।
बिल्कुल।
क्योंकि इस समय जरूरत है उन युवाओं को आगे बढ़कर आने की जो देशभक्ति की बात तो करते हैं लेकिन देशभक्ति के मामले में कह सकते हैं कभी तो वो प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाया, तो उन लोगों को और मोटिवेशन यहाँ पर मिल सके, उसके लिए मेगा एग्जीबिशन का आयोजन यहाँ पर किया गया है। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम सारी जानकारी देने के लिए। अभय कैतुरा हमारे साथ जुड़े हुए थे। और उत्तराखंड सरकार राज्य में चारा विकास नीति लाने पर विचार कर रही है और इसी के मद्देनजर पशुपालन मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पत्रकारों से रूबरू होते हुए उन्होंने कहा है कि स्थानीय युवाओं, महिलाओं के लिए उद्यमिता विकास में साथ ही रोजगार सृजन के लिए पशुधन क्षेत्र में नई योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि रोजगार सृजन की ये योजनाएं सिर्फ युवाओं के लिए ही नहीं बल्कि भूमिहीन और सीमांत गरीब किसानों के लिए जीवन यापन के साधन उपलब्ध कराएगी, जिसका लाभ किसानों को भी होगा।
उत्तराखंड में अभी पिछले कुछ महीनों में आपको पता है बहुत बड़ी एक समस्या आई फॉडर की। हमारे लगभग लगभग शॉर्टेज बहुत ज़्यादा हो गई और रेट बहुत ज़्यादा हाई हो गए थे। तो उसको देखते हुए एक अधिकारियों को मैंने आदेशित किया था कि आप एक उत्तराखंड की नई फॉडर पॉलिसी बनाइए ताकि ऐसे जो सर्कमस्टांसेज हैं फिर से सामने ना आए, ऐसी स्थितियाँ सामने ना हो पाएँ फिर से। और मैं धन्यवाद दूँगा सारे अधिकारियों को कि हमने बहुत शॉर्ट टाइम में अधिकारियों ने मेहनत करके एक पॉलिसी, फॉडर पॉलिसी सामने लाए हैं, जिसका मैंने आपको ब्रीफ आज दिया है। और उम्मीद यही है कि हमारे यहाँ जो पंजाब और दूसरे स्टेट्स पे हमारी हरियाणा है, उन स्टेट्स पे हमारी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है फॉडर को लेके, उसको कैसे कम किया जाए, खुद का खुद स्टेट को कैसे सक्षम किया जाए फॉडर फॉडर स्थिति ठीक करने के लिए।
देवभूमि समाचार में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए आप बने रहिए इंडिया वॉइस के साथ। नमस्कार।